नमस्कार दोस्तों तनहीं सरस्वे में आप से विका बहुत बहुत स्वागत आज हम बनाने वाले है चिकन बोंडा यह बहुत ही असान और डिलिश्यस स्नेक्स रेसिपी है आईए शुरू करते है आज की वीडियो चिकन बोंडा बनाने के लिए मैंने ले लिया 200 गम्स विद् पिंकार दिया है दो मिलियम साइज का बाड़ी कटा हुआ प्याज आट से दस लसंग के गलिया एक इंच अधरग का टुकड़ा एक कप बेशन हाफ कप चावल का आता यानि राइस फ्लार लाल मीच पॉडर हल्दी जीरा पॉडर गड़ मसाला पॉडर नमक कड़ी पत्ता हरी नीच और खड़ा धन्या सबसे पहले हम फूकर में डालेंगे एक कप पानी उसके बाद हम डालेंगे चिकन बेसेस और डालेंगे आलू स्वादनूसर नमक डाल देंगे एक चुड़चे मच खल्दी पॉडर एक चुड़चे मच गरव मसाला पॉडर एक चुड़चे मच लाल मीच पॉडर एक चुड़चे मच जीरा पॉडर और डालेंगे जिंजर गर्लिक पेस्ट दो चमच फिर सब कुछ अच्छे से मिला देंगे कुकर के बटकर को बन कर देंगे और तीच से चार सीटी अंगे के बाद हम केम को पर कर देंगे और खंडा होने देंगे खंडा हो चुड़ा है उसके धकन को पोलेंगे और चीकन और बॉल्ड आलो को स्टीन कर देंगे बॉल्ड चीकन और आलो को एक प्लेट में निकाल देंगे और ठंडा होने देंगे बॉल्ड बॉल्ड को चीकन पीचे से बलग कर लेंगे चीकन को छोटे छोटे पीचेस में बना लेंगे तरहाई में हम दालेंगे थ्री टेबल स्टूम पेज़टेबिल ओल्ड ओल्ड को गरंपोने देंगे पॉल्ड गरम हो चुका है अब हम इसमें डालेंगे बारिक कटा हुआ प्यांज चिंजर कर लिक पेज़ट दाल देंगे लिक्षे मुझे कड़ी लिप्स हडी मिल्ड जाल देंगे फिर अच्छे से फ्राय करेंगे प्रेम को मिलियम रखके 2-3 मिलिट खाउंट इसे फ्राय करेंगे दो मिनिट फ्राय हो चुका है अब हम इसमें डालेंगे बोईल किया हुआ आलू और चिकन अच्छे से मिला देंगे चिकन और आलू को मिलाने के बाद इसमें डाल देंगे चिकन स्टॉप तब तक पकाते रगे जब तक इसका पानी सूक ना जाए उपर से डाल देंगे खड़ा धन्या अच्छे से मिला देंगे फिर और पान से साथ पीर फम से पकाई देंगे पानी एकदम ड्राइगर देंगे प्राइग हो चुका है अब हम क्लेन को बज कर देंगे और ठंडा होने देंगे जब तक चिकन ठंडा होना है तब तक हम बैटर तयार करेंगे इसमें हम दालेंगे एक काप बेशन हाफ कप चावल का आठा एक चमच लालमीच पाउडर नमक फिर सब कुछ एक साथ अच्छे से मिला लेंगे सब कुछ अच्छे से मिलाने के बाद उसमें डालेंगे पानी थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और बैटर त्यार करते जाएंगे एक ठीप स्मूर्थ बैटर त्यार करेंगे दो बैटर तयार हो चुका है अब हम इसे पांच मिट साइबी रख देंगे चिकन ठंडा हो चुका है उसमें से थोड़ा थोड़ा करके लेकि इतना छोटा छोटा बॉल बना लेंगे कठाई भी तेलडा देंगी और गड़म होने देंगे फील गड़म हो चुका है अब हम चिकन बॉल्स को बैटर में डिप करेंगे और ओल में डाल दे जाएंगे एक साइड फ्राई होने के बाद हम दूसरे साइड में पलड़ देंगे कोल्डिन ब्राउम करके फ्राई हो चुका है वावरूम इसे निकाल देंगे अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आये तो लाइक करें और ज्याद से ज्याद से शेयर करें कॉमेंट बॉक्स पे अपना कॉमेंट्स डाला ना भूलें सब्सक्राब का बटन ज़रू दबाएं पास में बेल आइकन को भी तबाएं ताके आप मेरी कोई भी वीडियोज हम फिर लाटेंगे कोई नई रेसिपी को लेकर दब तक के लिए अलवीदा